Hello friends, I welcome you all to my YouTube channel easemyinvestment. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम tata motors के शेयर के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, tata motors ने अपने लोअर लेवल से एक बहुत अच्छा रन दिखाया है। स्टॉक लोअर लेवल से लगभग 100% बढ़ चुका है। इस वीडियो में दोस्तों हम आज बात करेंगे कि आने वाले टाइम में बोथ short term और लॉन्ग टर्म में tata motors की चाल कैसी रह सकती है। इसके अलावा दोस्तों tata motors में किस तरह के चैलेंजेस और किस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ आने वाले समय में बन रही है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर जिन्होंने ये शेयर बहुत ऊपर के रेट पे लिया हुआ है उन्हें क्या करना चाहिए, और short term ट्रेडर्स और इन्वेस्टर जिन्होंने नीचे के लेवल पे लिया है उन्हें प्रॉफिट बुक करना चाहिए या स्टॉक में अभी और ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे, इस सब बारे में भी हम बात करेंगे। दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहीं पर मिलती है आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट अपडेट, हर शेयर पर हर खबर पर बिल्कुल सटीक एनालिसिस। दोस्तों, इससे पहले भी हमने वोडाफोन आइडिया पर सटीक एनालिसिस दिया था। सात रुपये जब शेयर था हमने बताया था आपको वीडियोस में अपनी कि स्टॉक री रेटिंग के लिए बिल्कुल तैयार है और वहां से उस स्टॉक ने बहुत अच्छा मूवमेंट दिखाया है। दोस्तों, tata motors का मेजर कंसर्न क्या है, पहले हम फंडामेंटल्स के बारे में शेयर्स के कुछ बात करेंगे। दोस्तों, tata motors की दो आर्म हैं बेसिकली, एक तो J L R Jaguar Land Rover और tata motors का डोमेस्टिक बिजनेस जिसमें इनका पैसेंजर व्हीकल्स और कमर्शियल व्हीकल्स का बिजनेस आता है। दोस्तों, tata motors की जो मेजर रेवेन्यू है वो जे एल आर के सेगमेंट से आता है, लगभग सत्तर से पचहत्तर परसेंट। पिछले कुछ टाइम में दो तीन साल में स्टॉक बहुत ज़्यादा करेक्ट हुआ है अपने हाई से। दोस्तों, जो बहुत सारे चैलेंजेस पिछले कुछ टाइम में कंपनी ने फेस करे हैं उसके बारे में हम बात करते हैं। कंपनी के पास दोस्तों पैंतालीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की कंसोलिडेटेड बेसिस पर डेट है, जो एक बहुत बड़ा कंसर्न है। फाइनेंस कॉस्ट बहुत ज़्यादा होने की वजह से कंपनी के मार्जिन्स लगातार गिर रहे हैं। दोस्तों, पिछले कुछ टाइम में चाइना में, यूरोप में, अमेरिका में इनकी जे एल आर की सेल्स बहुत गिरी हैं, जिसकी वजह से कंपनी का मार्जिन्स बहुत ज़बरदस्त हिट हुआ है। इवन पिछले कुछ क्वार्टर्स में तो जे एल आर ने काफ़ी बड़े-बड़े लॉसेस दिखाए हैं। और दोस्तों, दूसरी तरफ कंपनी का जो डोमेस्टिक बिजनेस है इंडिया का, जो उसमें पैसेंजर व्हीकल्स और कमर्शियल व्हीकल्स का बिजनेस आता है, वो भी कुछ खास परफॉर्म नहीं कर रहा है। वहाँ भी मार्जिन्स गिर रहे हैं और सेल्स भी लगातार गिर रही है। दोस्तों, आने वाला समय tata motors के लिए कैसा हो सकता है, क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्योंकि जब कोई स्टॉक बहुत ज़्यादा करेक्टेड हो जाता है तो हर बैड न्यूज़ उसके प्राइस में डिस्काउंटेड होती है। और अब हम देखते हैं कि आने वाले टाइम में क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ इस रेट में tata motors में बन रही हैं। दोस्तों, स्टॉक का जो लाइफ टाइम हाई है, जो लगभग दो हज़ार सत्रह के आसपास का है, वो पाँच सौ अट्ठानवे रुपये का है। वहाँ से ये स्टॉक आज की करंट प्राइस जो एक सौ पंद्रह रुपये के आसपास है, लगभग इस प्राइस में भी अस्सी परसेंट तक करेक्टेड है।
स्टॉक का जो 52 वीक हाई है दोस्तों 201, वहाँ से भी ये 45 टू 50% करेक्टेड है। हालांकि अपना बॉटम जो इसने अभी बनाया था मार्च में 61 रुपीज़ का, वहाँ से ये लगभग 100% का रिटर्न दे चुका है। दोस्तों अभी आपने देखा होगा कि चाइना में लॉकडाउन पूरी तरह से लिफ्ट हो गया है, अमेरिका भी की इकनॉमी भी काफ़ी पटरी पर आ चुकी है। इवन जो है कल ही नेस्डैक ने लाइफ टाइम हाई बनाया है। नेस्डैक जो है पिछले दो दिनों से लगातार लाइफ टाइम हाई बना रहा है। यूएस इकोनॉमी रिवाइव कर रही है, यूरोपियन इकोनॉमी रिवाइव कर रही है। जेएलआर की 80 टू 85 90% सेल्स अमेरिका, यूरोप और चाइना से ही आती है। तो ग्लोबल इकोनॉमी के रिवाइवल का सबसे बड़ा बेनिफिशियरी tata motors है। जेएलआर की सेल्स पिकअप करेंगी तो कंपनी के मार्जिन्स भी सुधरेंगे, कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ेगा। दोस्तों कंपनी जो है काफ़ी कोशिश कर रही है कि जो डेट है उसको लो कॉस्ट डेट में कन्वर्ट किया जाए, यानी कि वहाँ से लोन लिया जाए जहाँ पर इंटरेस्ट कॉस्ट कम आए। रिसेंटली कंपनी ने चाइना से भी कुछ लो कॉस्ट डेट का फंड रेज किया है। और दोस्तों कंपनी काफ़ी एग्रेसिवली मार्केटिंग कर रही है अपना मार्केट शेयर बढ़ाने के लिए, सेल्स को बढ़ाने के लिए कंपनी काफ़ी कोशिश कर रही है। इसके अलावा दोस्तों मैनेजमेंट का इस पर्टिकुलर tata motors पर काफ़ी ज़्यादा फोकस है इस कंपनी के रिवाइवल को लेके। दोस्तों ये जो शेयर tata motors है ये अपने पीयर्स अशोक लीलैंड, मारुति के सामने बहुत ही सस्ता है, बहुत ही थ्रो अवे वैल्यूएशंस पे ट्रेड कर रहा है। अगर दोस्तों जिस तरह से मैनेजमेंट कंपनी के रिवाइवल पे काम कर रहा है, कंपनी आगे रिवाइव होती है तो ये स्टॉक रेटिंग का, री रेटिंग का एक परफेक्ट कैंडिडेट है। अपने हाई से बहुत ज़्यादा करेक्टेड है, वैल्यूएशंस बहुत सस्ते हैं पीयर्स के कंपैरिजन में। और दोस्तों ये एक इंडिया की इकलौती ऐसी कंपनी है जिसका सबसे ज़्यादा ग्लोबल में बिजनेस है, ग्लोबली बिजनेस है। ये इंडियन कार मेकर बेसिकली एक ग्लोबल कार मेकर है। इसका जो मेजर रेवेन्यू है 80-85% वो जेएलआर से आता है। तो ग्लोबल इकोनॉमी पिकअप करने के साथ में ये स्टॉक रिवाइव कर सकता है और एक री रेटिंग का बहुत बड़ा कैंडिडेट दोस्तों हो सकता है। दो, दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जिन्होंने short term के लिए लिया है, जो इंट्राडे और short term traders हैं, उन्हें क्या करना चाहिए। दोस्तों सौ रुपये के ऊपर स्टॉक ने एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट दिया है। एक सौ पंद्रह रुपये पैंतालीस पैसे दोस्तों आठ जून की क्लोजिंग है। दोस्तों एक मेजर रेजिस्टेंस चार्ट पर एक सौ बीस रुपये का है। जून सीरीज में ये काफ़ी बड़ा रेजिस्टेंस है। अगर स्टॉक ने इसको क्रॉस कर लिया दोस्तों, डिसाइसिवली तोड़ के इसके ऊपर क्लोज होता है, तो इसके जो नेक्स्ट लेवल हैं वो 130 से 135 रुपये तक बनते हैं। 120 के ऊपर क्लोज होने के बाद स्टॉक 130 135 रुपये के आसपास आराम से जा सकता है। और दोस्तों नीचे 105 107 रुपये एक बहुत मेजर सपोर्ट है स्टॉक का। 110 इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होना चाहिए अगर कोई बिल्कुल ही short term और इंट्राडे के लिए चल रहा है। अगर किसी का पोजिशनल ट्रेड है तो 105, 106 का बहुत मेजर सपोर्ट है और 120 तोड़ने के बाद ऊपर 135, 140 तक के टारगेट दोस्तों इस स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स की, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारी क्वेरीज दोस्तों ऐसी आई हैं। स्टॉक भले ही अपने लो से काफ़ी बढ़ गया हो, सौ परसेंट बढ़ गया हो, पर काफ़ी सारे लोगों ने इसको तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये बहुत ऊपर के लेवल्स पे ले रखा है। अभी भी उनकी एवरेज बहुत ज़्यादा है, उन्हें क्या करना चाहिए? दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए आपको एज सच कोई स्टॉप लॉस लगाने की तो ज़रूरत नहीं है इस स्टॉक में। यहाँ से बहुत ज़्यादा करेक्शन इस स्टॉक में अब नहीं दिखती है। ग्लोबल इकोनॉमी के रिवाइवल के साथ ये स्टॉक आने वाले टाइम में अच्छा परफॉर्म कर सकता है। दोस्तों जो उसका इमीडिएट टारगेट बैठता है पाँच महीने छः महीने में, वो एक सौ नब्बे से दो सौ रुपये के आसपास होना चाहिए। दोस्तों एक बहुत बड़े टारगेट के लिए हमें देखना होगा कंपनी के आगे रिजल्ट्स कहते कैसे आते हैं। दोस्तों दो सौ रुपये से फर्दर ऊपर के मूवमेंट के लिए हमें कंपनी के डेवलपमेंट्स को बहुत क्लोजली मॉनिटर करना होगा। जैसे जैसे डेवलपमेंट होंगे मैं वीडियो बना के आपको पोस्ट करता रहूँगा, आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। दोस्तों ये एक इकोनॉमी जब रिवाइवल के फेज़ में आ गई है और ग्लोबल इकोनॉमी जिस तरह से रिवाइव हो रही है और कंपनी का भी मैनेजमेंट का भी इस कंपनी पर बहुत फोकस है जे एल आर के सेल्स को इम्प्रूव करने के लिए, डोमेस्टिक बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए। और दोस्तों एक बहुत बड़ा फैक्टर डोमेस्टिक बिजनेस के साथ स्क्रैपेज पॉलिसी का अभी भी है जो डेफर्ड हुई है। स्क्रैपेज पॉलिसी अगर आने वाले टाइम में अनाउंस होती है तो उसका tata motors उसका बहुत बड़ा बेनिफिशरी होगा। यहाँ से ज़बरदस्त री रेटिंग देखने को मिल सकती है। दोस्तों लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, एक से दो साल मिनिमम, और आने वाले टाइम में ये स्टॉक री रेट हो सकता है और काफ़ी अच्छा रिटर्न लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को जनरेट करके दे सकता है। दोस्तों अगर आपके इस वीडियो के बारे में कोई भी क्वेरी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.